हरे कृष्णा, आज मैं आपके लिए भगवान श्री कृष्ण की एक बड़ी ही सुंदर कथा लेकर के आया हूँ। इस कथा में हम देखेंगे कि भगवान श्री कृष्ण गोपियों को किस प्रकार से परेशान करते थे और इस परेशानी में भी छुपा होता था भगवान को पाने का तरीका कि हम भगवान को किस प्रकार से पा सकते हैं। कहानियों के रूप में ही भगवान ने कथाओं के रूप में ही हमें बतलाया है। तो अब मैं आज की कथा शुरू करता हूँ। तो हुआ यूँ कि एक दिन गोपियाँ अपना दूध दही वगैरह बेचने के लिए यमुना जी के पार गई हुई थी। लगभग प्रतिदिन का ही उनका नियम था, सुबह दूध दही वगैरह लेकर के, मक्खन लेकर के, मटकियों में भर के अपने सिर पर रख करके यमुना जी के पार बेचने के लिए जाती थी। आमतौर पर राधा रानी उनके साथ नहीं जाती थी, दूध दही बेचने मक्खन बेचने नहीं जाती थी, लेकिन उस दिन वो भी उनके साथ गई हुई थी। अपना सारा सामान बेच करके, दूध दही मक्खन बेच करके गोपियाँ तीन चार बजे तक वापस आ जाती थीं और आकर के भगवान श्री कृष्ण को बाल रूप में देखती थी, उनके दर्शन करती थी, उनके साथ छेड़खानियाँ करती थी भगवान के साथ, भगवान उनके साथ छेड़खानियाँ करते थे और आनंद मनाते। तो एक दिन, जिस दिन की यह कथा है, उस दिन वहाँ गोपियों को अपना दूध दही मक्खन बेचने में समय ज़्यादा हो गया और काफ़ी देर हो गई, जैसे तीन चार बजे तक वापस आ जाते थे तो उस दिन उनको पाँच साढ़े पाँच वहीं बज गए। अब उनका सबके दिमाग में जल्दी थी कि जल्दी चले, नहीं तो कान्हा अपने घर चला जाएगा, घर चला जाएगा तो हम कान्हा को दर्शन नहीं कर सकेंगे, कान्हा को मिल नहीं सकेंगे। जल्दी जल्दी चल के यमुना जी के किनारे पे आए। आए तो देखा कोई नाव नहीं है। अब बिना नाव के यमुना जी को पार कैसे करें, हो गई समस्या खड़ी। उधर दिमाग में जल्दी कि कान्हा चला जाएगा, तभी देखा तो कि दूर से यमुना जी में एक काले से रंग का छोटा सा लड़का नाव लेता लेकर के आ रहा है।
देखा बड़ा छोटा सा लड़का है, बारह तेरह साल का, दस बारह साल का, बल्कि सात आठ साल का। लेकिन सोचा कि इतना बच्चा भी जब नाव चला रहा है तो इसका मतलब ये नाव चलाना जानता है, किसी नाव वाले का ही बच्चा है। तो चलो, उन्होंने हाथ उठा करके ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें लगानी शुरू करी कि जल्दी आओ जल्दी आओ जल्दी आओ। बच्चा नाव लेकर के धीरे धीरे आ गया, बच्चा ही था, ज़्यादा तेज चला नहीं सकता था, किनारे पे आ गया। आने के बाद उन्होंने कहा कि तुम जल्दी करो, हमें उस किनारे पे पहुंचाओ। हमें कान्हा से मिलना है, नहीं तो कान्हा अपने घर चला जाएगा। उस बच्चे ने कहा, मैं तो अभी जाऊंगा नहीं, थक गया हूँ नाव चला चला के, अभी नहीं जाऊंगा, भूख लगी है बहुत ज़ोर से, पहले मुझे कुछ खाना है। उनके पास जो मटकी में दही, दूध, मक्खन बचा हुआ था, वो दे दिया उसको कि ले तू खा ले जल्दी जल्दी। बच्चे ने सारा कुछ खा लिया, जितना भी दूध, दही, मक्खन उनके पास था सब खा लिया, सब खत्म। उन्होंने कहा खा लिया, पेट भर गया? बच्चे ने कहा हाँ भर गया। तो चलो फटाफट हमें लेके चलो और यमुना जी के दूसरे किनारे पे लेके चलो, देर मत करो, कहना चला जाएगा। उसने कहा तुम इतनी सारी हो, तुम्हारे सिर पे इतनी बड़ी बड़ी मटकी है, इतना वजन मैं कैसे लेकर के जाऊंगा, मैं नहीं चला सकूंगा नाव। अगर तुम्हें चलना है मेरे साथ नाव में, पहले अपनी मटकियां उतारो अपने सिर से। गोपियों ने फटाफट अपनी मटकियां उतार के फोड़ दी। कहा बस अब तो ठीक है, वजन कम हो गया, चल अब जल्दी कर, जल्दी जल्दी लेके चल। ठीक है आओ बैठो नाव में। जो ही वो नाव में बैठने लगी, रोक दिया वहीं बच्चे ने। ऐसे नहीं, तुम सबने इतने भारी भारी ये जेवर पहन रखे हैं, इनका वजन कैसे चलेगा, मैं नहीं चला सकता इतना वजन, अपने सारे गहने उतार के फेंक दो अगर चलना है तो, ताकि वजन कम होए। जल्दी में उन्होंने फटाफट अपने सारे सोने के चांदी के गहने उतार करके फेंक दिए। सोने चांदी के गहने फेंक दिए। इतनी लगन थी कृष्ण से मिलने की, कान्हा के दर्शन करने की लगन में सारे अपने गहने उतार करके फेंक दिए। कहा चलो ठीक है, अब चलो, अब तो ठीक हो गया, अब तो सारा वजन हट गया, हाँ ठीक है अब चलो बैठो। बैठने लगी, फिर रोक दिया, रुक जाओ। अब क्या हुआ?
तुमने इतने बड़े बड़े भारी भारी घाघरे पहन रखे हैं, लहंगे पहन रखे हैं, सोलह सोलह गज के, और उन पे सल में सितारे का इतना काम होया हुआ है, इतनी इतनी तुमने कढ़ाइयाँ कर रखी हैं, इतना वज़न बढ़ा रखा है, इतना वज़न मैं नहीं ले जा सकता। ये सब उतार के फेंको, जितने ही भारी भारी कपड़े पहन रखे हैं सब उतार के फेंक दो, तब लेके चलूँगा। एक पल को भी, एक क्षण को भी गोपियों ने नहीं सोचा, कान्हा से मिलने की लगन में एक क्षण को भी नहीं सोचा, और वो सारे के सारे अपने कपड़े उतार के फेंक दिए। कपड़े फेंकने के बाद, उतारने के बाद कहा कि अब चलें, उनका चलो बैठो। बैठ गई सब नदी में, उसमें नाव में। नाव में बैठने के बाद बच्चे ने थोड़ी देर तो नाव खेई, थोड़ी दूर लेके गया, उसके बाद चप्पू उठाकर रख दिए। गोपियों ने पूछा कि अब क्या हुआ? अभी पेट भर भोजन कर लिया है, थका हुआ हूँ, अब मैं थोड़ी देर आराम करूँगी, मुझे आलस्य आ रहा है, अब थोड़ी देर आराम करने के पश्चात ही मैं चलूँगा, अब मैं आराम करूँगा, मुझे बिल्कुल डिस्टर्ब मत करना, बिल्कुल व्यवधान मत डालना मेरे आराम में। कह करके आराम से अपने हाथ लगाए सिर के नीचे और बालक लेट गया कि मैं अब सो रहा हूँ। गोपियों को परेशानी, एक तो देर हो रही है, कान्हा निकल जाएगा, दूसरा ये कि अगर ये नाव नहीं चलाएगा नाव डूब जाएगी इस तरीके से, कौन संभालेगा नाव को? उन्होंने कहा चलो हम ही चलाते हैं। गोपियों ने चप्पू ली और चलाने की कोशिश की, नाव और, और डगमगा गई। घबरा गए सभी गोपियाँ कि हमारे बस का तो नहीं है ये नाव को चलाना, हम तो बिल्कुल डुबो देंगे नाव को, अब कैसे करें? बड़ी घबराहट हुई कि ये तो नाव ही डूब जाएगी। फिर एक गोपी कहने लगी कि नहीं, नाव नहीं डूबेगी, ये बच्चा किसी नाविक का ही बच्चा है और नाविक का बच्चा नाव को बिल्कुल नहीं डूबने देगा, तो इस बात से तो निश्चिंत रहो, नाव तो नहीं डूबेगी। बार बार उसको बच्चे को उठाने की कोशिश करे कि चल चल चल, सोया हुआ आराम से, दोनों हाथ सिर के नीचे लगा करके आराम से सोया हुआ है। नाव यमुना जी के बहाव में बहती जा रही है, परेशानी बढ़ती जा रही है गोपियों की कि कान्हा चला जाएगा, कैसे दर्शन करेंगे कान्हा के।
जब कई देर हो गई तो उठाया बच्चे को कि उठो, उठ कर के नाव में लेके चलो, मैं जल्दी करो, बहुत देर हो गई है पहले। बच्चा उठ के बैठा, मेरे से अभी नाव नहीं चलेगी, मैं नहीं चला सकता। भैया तुम पैसे ज़्यादा ले लेना, लेकिन हमें जल्दी करके पहुंचा दो, कान्हा चला जाएगा, हमें कान्हा के दर्शन करने हैं, कान्हा को मिलना है। बच्चे ने कहा कि अगर जल्दी चलनी है, जल्दी है, तो मेरी एक शर्त माननी पड़ेगी। क्या शर्त? गोपियों ने पूछा। जल्दी बोलो, हमें तुम्हारी सभी शर्तें मंजूर है, बतलाओ। बच्चे ने कहा कि मेरे को अपना गुरु मानना होगा और मेरे से गुरु मंत्र लेना होगा। जब गुरु मंत्र ले लोगे तो नाव चलाऊंगा, नहीं तो नहीं चलाऊंगा, बैठे रहो यहीं, मैं तो सो रहा हूं दोबारा। अब सभी सभी गोपियां असमंजस में, गुरु मंत्र ले तो कैसे ले? देखा राधा रानी की तरफ, क्या करें? राधा रानी ने इशारा किया, कोई बात नहीं, ले लो गुरु मंत्र ले लो, जल्दी करो ताकि पहुंचे हम उस पार। बच्चे ने देखा कि इन्होंने राधा रानी की तरफ देखा है, उन्होंने कहा है तो ये तैयार हो गई हैं गुरु मंत्र के लिए। इसका मतलब ये इनकी हेड है, यही इनकी नेता है। जब गोपियों ने कहा कि ठीक है तुम दो गुरु मंत्र, लेकिन जल्दी लेके चलो। उन्होंने कहा गुरु मंत्र मैं कान में दूंगा, कान में बोलूंगा धीरे धीरे। कहा मंजूर है, तू बोल, जैसे मर्जी कर, जो मर्जी कर, लेकिन चल जल्दी कर। बालक ने कहा कि मैं गुरु मंत्र पहले तुम्हारी जो ये नेता है, लीडर है, मैं इसको दूंगा, तुम सबको बाद में दूंगा, पहले इसको गुरु मंत्र लेना होगा, तब मैं आगे लेकर के चलूंगा। सारी गोपियां असमंजस में। अब कैसे कहें राधा रानी को कि आप गुरु मंत्र लो। राधा रानी ने देखा कि तो समस्या और बढ़ गई, यदि मैं गुरु मंत्र नहीं लूंगी तो ये औरों को भी नहीं देगा, और जब तक गुरु मंत्र नहीं देगा ये आगे नहीं चलेगा, उधर कान्हा निकल जाएगा। राधा रानी उठ के आई, आके कहने लगी कि ठीक है तुम मुझे दो गुरु। गुरु मंत्र लेने के लिए आ गई राधा रानी, बैठ गई उसके लड़के के पास। लड़के ने कहा कि कान मेरी तरफ करो, कान में गुरु मंत्र दूंगा। राधा रानी ने अपना कान आगे बढ़ा दिया। जो ही उन्होंने अपना कान आगे बढ़ाया, बच्चे ने कान में धीरे से कहा, जरा ध्यान से देखो, जरा ध्यान से देखो, मैं वही हूं जिससे मिलने के लिए तुम सब लोग इतने उतावली हो। मैं ही तो वो कान्हा हूं।
कितना सुंदर गुरु मंत्र दिया। मैं ही वही कान्हा हूँ जिससे मिलने को तुम इतनी उत्सुक हो। ध्यान से देखो। राधा जी ने देखा ध्यान से, मुस्कुराते हुए बालक को पहचान लिया, यही तो कान्हा है। चेहरे पे हँसी छा गई। जब बाकी गोपियों ने देखा कि राधा रानी के चेहरे पे हँसी छा गई है, उन्होंने भी ध्यान से देखा तो देखा तो यही तो कान्हा था जिससे मिलने के लिए इतनी उतावली थी, इतना शोर कर रखा था, इतना सब कुछ किया, वही कान्हा तो है ये। कान्हा ने ही ये सब कुछ कराया है। बड़े असमंजस में आ गए। और भगवान श्री कृष्ण उस बालक के रूप में सबको नैया से यमुना जी के पार ले गए। क्या शिक्षा मिली हमें इस कहानी से? भगवान क्या कहना चाह रहे हैं? बड़ी साफ शिक्षा है। सबसे पहले सिर की मटकियां उतरवाई, खाली करवाई मटकियां, खुद खा लिया सब कुछ, मटकी उतरवा के खत्म करवा दी। क्या मतलब हुआ इसका? इसका अर्थ हुआ कि हम जो अपने सिर पे वजन रख के चलते हैं, नातेदारियों का, रिश्तेदारियों का, अभिमान का, मान का, पद का, मर, ये सब वजन उतार दो। मान का, पद का, हर प्रकार का अभिमान सब खत्म करो। सबसे पहले पहला काम अभिमान समाप्त करना। दूसरा काम, सारे जेवर उतरवा दिए। लोभ खत्म करो, धन का लोभ, धन का अभिमान, यह सब समाप्त करो। हर प्रकार का अभिमान, चाहे वो धन का है चाहे पद का है, नातेदारी, रिश्तेदारी, सबका अभिमान खत्म करो। सबका बोझ अपने सिर से उतारो, धन का अभिमान खत्म करो, लोभ खत्म करो। तीसरा, शरीर के वस्त्र उतरवा दिए, अपने शरीर तक का त्याग कर दो। शरीर तक की सुध बुध आपको खोनी होगी। और ये सब कुछ करके अपने आप को भगवान के हवाले कर दो। जिस दिन हम ये सब कुछ करके अपने सिर से सारा बोझ उतार के, लोभ लालच खत्म करके, अपने तन का भी सब कुछ छोड़ करके खत्म करके भगवान के हवाले अपने आप को कर देंगे, भगवान अपना आप यमुना जी के पार ले जाएंगे, भवसागर पार करवा देंगे।
कितना सुंदर मैसेज है। भगवान महावीर के सारे वस्त्र फट गए। जब वो भगवान की मस्ती में आए, भगवान महावीर सब कुछ भूल गए। जंगलों में, झाड़ियों में भागे फिर रहे हैं। कहीं कोई कांटा लगा, कहीं कोई कांटा लगा, किसी कांटे में अड़ करके कोई कपड़ा फटा, कहीं किसी कांटे में अड़ के कोई कपड़ा फटा, तन के सारे कपड़े फट गए, उन्हें कोई सुध-बुध नहीं थी। पूर्णतया निर्वस्त्र हो गए, उन्हें कोई सुध-बुध नहीं थी, इतना खो गए भगवान में, निर्वाण को प्राप्त हुए। यही एक साधन है निर्वाण को प्राप्त होने का कि अपना सारा अभिमान, लोभ, लालच, यहाँ तक कि अपने तन को भी छोड़ दो और अपने आप को पूर्णतया भगवान के ऊपर छोड़ दो, भगवान को समर्पित कर दो। पूर्ण शरणागति इसी का नाम है। भगवान के पूर्णतया शरण में चले जाओ, भगवान अपने आप भवसागर पार करवा देंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको आज की ये कहानी अच्छी लगी होगी। कृपया लाइक का बटन अवश्य दबाएं। चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया अवश्य सब्सक्राइब करें। अपने मित्रों और संबंधियों को भी आगे फॉरवर्ड करें ताकि वे भी इन कथाओं का आनंद ले सकें। हरे कृष्णा।